दोस्तों आईपीएल के ऊपर आज के दिन कुल 10 बड़ी अपडेट निकल करके सामने आ रही है, जहां पे पहली अपडेट है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की तरफ से। इसके बाद आईपीएल का Trade Window, पंजाब किंग्स के टारगेट खिलाड़ी साई सुदर्शन का नया आईपीएल टीम और भी कई सारी बड़ी अपडेट आईपीएल के ऊपर निकलकर सामने आ रही है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इन सभी खबरों के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन देंगे। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हम अपने टेलीग्राम चैनल पे आईपीएल और क्रिकेट से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले देते हैं। तो फटाफट से डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को ओपन करके हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर ले। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वन बाय वन आईपीएल से रिलेटेड सभी न्यूज दे देते हैं। तो इस लिस्ट की पहली बड़ी अपडेट है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की तरफ से। तो चेन्नई सुपर किंग्स के सीईओ यानी कि काशी विश्वनाथन ने बताया कि यहाँ पे एमएस धोनी ने कभी भी उनको कंप्लेन नहीं किया कि उनके घुटने में चोट लगा है, जिस वजह से वो आईपीएल खेलने में असमर्थ है। और उन्होंने बताया कि घुटने में चोट होने के बावजूद महेंद्र सिंह धोनी ने Csk फ्रेंचाइजी के लिए काफी कुछ करके दिया और चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को चैंपियन बनाया। तो Csk के सीईओ यानी कि काशी विश्वनाथन महेंद्र सिंह धोनी का आभार व्यक्त कर रहे हैं। इसके बाद इस लिस्ट की दूसरी बड़ी अपडेट है फाफ डु प्लेसिस को लेकर। तो फाफ डु प्लेसिस ने बताया कि एक बार फिर से Csk फ्रेंचाइजी के लिए खेलना उनके लिए काफी गर्व का बात है। गौरतलब है कि Faf du Plessis MLC T twenty league जो कि अमेरिका में होगा, उस टी ट्वेंटी लीग में Csk फ्रेंचाइजी की तरफ से खेलेंगे। तो इसको लेकर के फाफ डु प्लेसिस काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं और उनका मानना है कि चेन्नई फ्रेंचाइजी के अंदर एक बार फिर से खेलना उनके लिए काफी गर्व का बात होगा और वो चेन्नई की फ्रेंचाइजी को चैंपियन बनाने का पूरा प्रयास करेंगे, क्योंकि चेन्नई की टीम ने एमएलसी टी ट्वेंटी लीग में उनको कैप्टन बनाया है। इसके बाद इस लिस्ट की तीसरी बड़ी अपडेट है एबी डिविलियर्स को लेकर। तो एबी डिविलियर्स ने IPL 2023 में महेंद्र सिंह धोनी के द्वारा किया गया कप्तानी को बेन स्टोक्स के बैजबॉल कैप्टनशिप से कंपेयर किया, जहां पे एबी डिविलियर्स ने बताया कि स्टोक्स का बैजबॉल कैप्टनसी जो है अप्रोच वो महेंद्र सिंह धोनी के IPL 2023 के कप्तानी के अप्रोच से बिल्कुल मैच करता है और इसी वजह से यहां पे बेन स्टोक्स की टीम को इतना ज्यादा सफलता मिला है और स्टोक्स की कप्तानी में इंग्लैंड ने इतना बढ़िया प्रदर्शन किया है। इसके बाद इस लिस्ट की चौथी बड़ी अपडेट है कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम की तरफ से। तो कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम के पास इस साल के ऑक्शन में सबसे बड़ा पर्स बैलेंस हो सकता है, क्योंकि कोलकाता की टीम अपने स्क्वाड से दो बहुत ही बड़े प्लेयर को बाहर करेगी, जिसमें नाम आता है लॉकी फर्ग्यूसन और शार्दुल ठाकुर का। और इन दोनों प्लेयर को बाहर करने के बाद कोलकाता के पास डायरेक्टली 20 करोड़ प्लस का पर्स बैलेंस आ जाएगा। तो कोलकाता की टीम के पास इस साल के मिनी ऑक्शन में काफी बढ़िया पर्स बैलेंस आप सभी को देखने को मिलेगा और ये टीम कुछ बड़े प्लेयर्स को ऑक्शन में परचेज करेगी। इसके बाद इस लिस्ट की पांचवी बड़ी अपडेट IPL 2024 के लिए पंजाब किंग्स के टॉप टारगेट प्लेयर्स को लेकर। तो पंजाब की टीम ऑक्शन में जिन खिलाड़ियों को मुख्य रूप से टारगेट करेगी उसमें पहला बड़ा नाम आता है मिचेल स्टार्क का। चूंकि पंजाब की टीम अपने स्क्वाड से हाईली चांस है कि रबाडा को बाहर करे, क्योंकि रबाडा का फॉर्म भी खराब है और टी ट्वेंटी क्रिकेट में इनका इकोनॉमी काफी हाई है, तो इस वजह से हाईली चांस है कि पंजाब रबाडा को बाहर करेगी। तो उनके भरपाई के लिए पंजाब की टीम ऑक्शन में मिचेल स्टार्क को टारगेट कर सकती है। वहीं दूसरा बड़ा नाम आता है एलेक्स हेल्स का, जहां पे पंजाब की टीम अपने स्क्वाड से भानुका राजपाक्सा को रिलीज कर रही है, तो उनके भरपाई के लिए पीबीकेएस की टीम ऑक्शन में एलेक्स हेल्स को टारगेट कर सकती है, क्योंकि एलेक्स हेल्स बढ़िया विदेशी सलामी बल्लेबाज हैं। वहीं इस लिस्ट में तीसरा बड़ा नाम आता है राहुल त्रिपाठी का, जहां पे पंजाब के प्लेइंग 11 को आप ध्यान से देखेंगे तो इनको मिडिल ऑर्डर में सॉलिड इंडियन बैट्समैन की तलाश है, तो इस वजह से पंजाब की टीम ऑक्शन में राहुल त्रिपाठी को टारगेट कर सकती है। और एट द एंड अगर दीपक हुड्डा को लखनऊ सुपर जायंट रिलीज करेगी तब दीपक हुड्डा के ऊपर भी पंजाब की टीम ऑक्शन में बोली लगा सकती है। तो आपके हिसाब से पंजाब किंग्स की टीम को और कौन कौन से प्लेयर्स को परचेज करना चाहिए, आप अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। और कमेंट में ये भी बताएं कि आप अगली वीडियो में कौन सी टीम के टारगेट प्लेयर्स की लिस्ट देखना चाहते हैं। जिस टीम के ऊपर सबसे अधिक से अधिक कमेंट आएगा उस टीम के टारगेट प्लेयर्स का नाम हम अगली वीडियो में बता देंगे। इसके बाद इस लिस्ट की छठवीं बड़ी अपडेट IPL 2024 के फर्स्ट Trade Window को लेकर। तो IPL 2024 का पहला Trade Window ऑफिशियली स्टार्ट हो चुका है और इस Trade Window में कुछ बड़े प्लेयर्स अपनी टीम को बदलेंगे। जिस तरीके से हर साल मिनी ऑक्शन से पहले प्लेयर्स अलग अलग टीमों में ट्रेड होते हैं, तो ठीक इसी प्रकार से इस साल भी काफी सारे खिलाड़ी अपनी टीम को बदलेंगे और IPL 2024 के पहले Trade Window में अब से कुछ दिनों बाद प्लेयर्स ट्रेड होना ऑफिशियली स्टार्ट हो जाएंगे। इसके बाद इस लिस्ट की सातवीं बड़ी अपडेट है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की तरफ से। तो कुछ दिनों पहले जब आईपीएल चल रहा था तो उस समय में रविंद्र जडेजा ने अपने ट्विटर और इंस्टाग्राम पे कुछ फोटोज लगाए थे और उस फोटो के लगने के बाद काफी सारे क्रिकेट फैंस को लग रहा था कि उनका एमएस धोनी के साथ बैंटर चल रहा है, लेकिन इसके ऊपर Csk के सीईओ ने ऑफिशियल स्टेटमेंट दे दिया, जहां पे उन्होंने बताया कि रविंद्र जडेजा कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी की काफी ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं और उन्होंने ये भी बताया कि रविंद्र जडेजा ने जो भी स्टोरीज या फोटो अपने सोशल मीडिया पे लगाया था उसका इंटेंसिटी ये नहीं था कि वो महेंद्र सिंह धोनी को टारगेट करे, बल्कि वो कुछ और आदमी को टारगेट करना चाहते थे। तो इसी वजह से जडेजा ने वैसा स्टोरी और यहाँ पे पोस्ट डाला इंस्टाग्राम और ट्विटर पे। तो Csk के सीईओ का साफ तौर पे कहना है कि महेंद्र सिंह धोनी और रविंद्र जडेजा के बीच कोई भी बैंटर नहीं है और दोनों काफी अच्छे फ्रेंड हैं, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं। वहीं इस लिस्ट की आठवीं बड़ी अपडेट है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम की तरफ से। तो अगर इस साल के ऑक्शन में साई सुदर्शन को गुजरात की टीम भेजेगी तो आरसीबी, हैदराबाद और कोलकाता जैसी टीम इस प्लेयर को टारगेट करेगी और आरसीबी सुदर्शन को इसलिए टारगेट करेगी क्योंकि आरसीबी टीम को मिडिल ऑर्डर में मजबूत बल्लेबाज की तलाश है और अगर आप आरसीबी के प्लेइंग इलेवन को देखेंगे तो इनका मिडिल ऑर्डर काफी ज्यादा वीक है, तो उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए हाईली चांस है ये टीम ऑक्शन में सुदर्शन को टारगेट करे और सुदर्शन ऑक्शन में आएंगे इस बात के चांस इसलिए बढ़ जाते हैं क्योंकि मात्र 20 लाख में गुजरात की टीम ने सुदर्शन को परचेज किया था और सुदर्शन जितने बड़े प्लेयर हैं वो करोड़ों में पैसा डिजर्व करते हैं, तो इस वजह से हाईली चांस है कि सुदर्शन ऑक्शन का पार्ट बनेंगे। तब उस कंडीशन में आरसीबी की टीम सुदर्शन को ऑक्शन में टारगेट कर सकती है। वहीं इस लिस्ट की नवी बड़ी अपडेट है एक बार फिर से पंजाब किंग्स की टीम की तरफ से। तो पंजाब की टीम अपने स्क्वाड से भानुका राजपाक्से को रिलीज करेगी क्योंकि टी ट्वेंटी क्रिकेट में इनका प्रदर्शन दिन प्रतिदिन डाउन है, तो इस वजह से राजपाक्सा को ये टीम रिलीज कर देगी। वहीं इस लिस्ट की दसवीं अंतिम अपडेट है वर्ल्ड कप को लेकर। तो वर्ल्ड कप का ऑफिशियल शेड्यूल 27 जून को बीसीसीआई लॉन्च कर देगी, जहां पे अभी तक पीसीबी यानी कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अरंगा के वजह से वर्ल्ड कप का शेड्यूल नहीं आ रहा है, लेकिन अब 27 जून को वर्ल्ड कप का शेड्यूल आप सभी को देखने को मिल जाएगा। तो ये था आईपीएल से रिलेटेड आज के दिन कुल 10 बड़ी अपडेट। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।